हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। आज मैं फिर से एक आंवला की रेसिपी आपके लिए लेके आई हूँ। आज हम बनाएँगे आंवला का जैम। इसके लिए मैंने आधा केजी आंवला ले लिया, उसे बहुत अच्छे से क्लीन कर लिया है। उसके बाद पानी से अलग करने के बाद मैंने कुकर में डाल दिया है और उसके बाद मैंने एक कप पानी डाल के गैस पे डाल दिया है। अब हम दो सीटी आने देंगे तेज आंच पे। दो सीटी आने के बाद मैंने थोड़ा सा ठंडा कर लिया और आप देख सकते हैं हमारा आंवला अच्छे से हो चुका है। तो अब हम इसे स्टेनर लगा के इसका पानी से इसे अलग कर लेंगे और इसे हम ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। ठंडा होने के बाद आप देख सकते हैं थोड़ा सा दबाएँगे तो ये चार पार्ट में बढ़ जाता है और इसका बीज अलग हो जाएगा। तो इसी तरीके से हम सारे बीजों को अलग कर लेंगे इसमें से। मैंने बीज अलग कर लिया है तो अब हम मिक्सी के जार में इसे डालेंगे और फ्रेंड्स बिना पानी के यूज़ के हम इसका पेस्ट तैयार करेंगे। तो हमें बिल्कुल पानी यूज़ नहीं करना है। आप चाहे तो इसे मैशर की मदद से भी मैश कर सकते हैं। तो अब मैंने मिक्सर जार में किया है तो आप देख सकते हैं इसका बारीक सा पेस्ट मैंने बना लिया। अब हम यहाँ कढ़ाई को गैस पे डालेंगे और हम कोई भी ऑयल या घी यूज़ नहीं करने वाले हैं। हम डायरेक्ट ही पेस्ट को कढ़ाई में ट्रांसफ़र कर देंगे। उसके बाद आधा केजी हमारा आंवला था तो इसमें आधा केजी ही हम चीनी भी ऐड करेंगे। जितना आंवला रहेगा उतना ही क्वांटिटी में चीनी भी ऐड होगा। और उसके बाद मैंने गैस को ऑन कर लिया है। और गैस को हमें लो टू मीडियम हीट पे रखना है। तेज आंच पे हम बिल्कुल इसे नहीं बनाने वाले। आपको बस कुछ नहीं करना है, बस आपको इसे अब लगातार चलाते रहना है। आप जैसे ही देखेंगे कि चीनी इसके साथ मेल्ट होगा तो ये बिल्कुल पानी की तरह हो जाएगा, थोड़ा गीला हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं अब ये गीला होना हमारा शुरू हो गया है। मेरा flame low to medium heat पर ही है। आपको इसे लगातार चलाते हुए इसे ड्राई करना है। जब तक जैम की तरह या ना, ये ना हो जाए तब तक आपको इसे लगातार चलाते रहना है। तो आप देख सकते हैं अब ये बहुत ज़्यादा चीनी हमारा गल चुका है तो ये लिक्विड आपको हो गया है तो आप दिख रहा होगा आपको वीडियो में। इसी तरीके से आपको चलाते रहना है, इसे छोड़ना नहीं है। अब ये धीरे धीरे हमारा ड्राई होना शुरू हो गया है। ये जैम बहुत जल्दी बन जाता है फ्रेंड्स। अब मैंने इसमें ऐड कर दिया इलायची का पाउडर, वन टीस्पून जितना मिक्स करेंगे और इसे लगातार चलाते रहेंगे। ये बहुत अच्छा तरीका है फ्रेंड्स बच्चों को जैम की तरह बना करके आंवला खिलाने का, क्योंकि बच्चों को आंवला खिलाना बहुत मुश्किल होता है। तो अगर हम उसका जैम बना लेंगे तो बच्चे बहुत ही प्यार से और बहुत ही आराम से इसे खा भी लेंगे और आप इसे लंबे टाइम तक स्टोर करके भी रख सकते हैं। तो आप देख सकते हैं हमारा अब ये गाढ़ा होना शुरू हो गया है। मैंने इसमें कोई भी कलर ऐड नहीं किया है क्योंकि वो हेल्दी नहीं होता है। अगर आपको थोड़ा कलर चाहिए तो आप इसमें थोड़ा हल्दी ऐड कर सकते हैं।
तो फ्रेंड्स, अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ वन टीस्पून जितना दालचीनी का पाउडर। मिक्स कर देंगे। बिना कलर के भी इसका कलर बहुत ही अच्छा आता है फ्रेंड्स। अब फ्रेंड्स, आपको ये देखना है कि आप इसे अगर उठा के ऊपर से नीचे गिराएँगे तो ये थोड़ा थक्के की तरह गिर रहा हो, तभी ये आपका जैम की तरह हो गया है। तो आप गैस को बंद कर सकते हैं। तो हमारा अभी एक से दो मिनट और होगा और ठंडा होने के बाद ये थोड़ा और ज़्यादा गाढ़ा हो जाता है, इस बात का भी ध्यान रखेंगे। तो अभी देख सकते हैं थोड़ा सा हमें और इसे पकाना है, तो हम इसे लगातार चलाएँगे। अब फ्रेंड्स एक बार हम फिर से इसे चेक करेंगे। तो आप देख सकते हैं अब हमारा जैम बनके तैयार हो गया है। तो अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसे हम ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। ठंडा होने के बाद आप देख सकते हैं ये और भी ज़्यादा हमारा गाढ़ा हो गया है। तो फ्रेंड्स अब आप इस जैम को किसी ग्लास के जार में स्टोर करके रखें। और सबसे इम्पोर्टेंट बात है फ्रेंड्स कि आप इसे लोहे की कढ़ाई में बिल्कुल ना बनाएँ, क्योंकि लोहे की कढ़ाई के साथ ये रिएक्शन करेगा और आपका जैम काला पड़ जाएगा। तो फ्रेंड्स उम्मीद करती हूँ कि आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी, आपके लिए यूजफुल होगा। आप इसे ट्राई कीजिए, ट्राई करते हैं और आपको पसंद आता है तो लाइक करें, हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन तो जरूर टैप करें। धन्यवाद।